प्रदेश कॉंग्रेस अगले कुछ महीने बाद होने जा रहा है विधानसभा चुनाओ को देखते हुए पूरी तरस से चुनाओी मोड में काम कर रही है प्रदेश की सत्ता बनाने में अहम योगदान रखने वाले युवा वर्गो को साधने के लिए आज प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष कमलनात की अगवाई में बाल कॉंग्रेस का राज्य इस्तरिय सम्मेलन भोपाल के प्रदेश कॉंग्रेस का रेले में आईजित किया गया बाल कॉंग्रेस के अध्यक्ष लक्ष गुपता ने सम्मेलर में शामिल हुए PCC चीफ कमलनाथ को बाल कॉंग्रेस का बेश लगा कर स्वाकत किया बोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट उच्वाइब अपाल मेरे पीता जी ने मेरा नाम चीला रखाता है मेरे ससूजी मेरे पति का नाम जमाहा साथी अधी रखा है अंदर बिटेटी का नाम साइजा रखा है और सबसे बड़ी का थे देश में इस सब जो हालत है कि देश की जो आन्दिक सुरक्षा है वो है खत्रे में, सभिनान खत्रे में, आरक्षर खत्रे में और ये सब इन सब समस्यां सोभार सिक आद्रे सकती हैं और हमारे मुख्यार मना जी हैं, इनके निज़द में उची विश्वास है कि आने वाले समय में जो भी है प्रदेश का जो भी समस्यां हैं और भी बहुत सारी जो ताक्ते हैं, जो फिरका परस्ती लोग हैं, जो देश को पुरी तरह से पंगाल करने में और बरबाद करने में उनको आपके निज़द से ज़रूर बनने का मुख्यार में लेगा, और रही बाद तो आप हमारे मुख्या हैं, जो मुझे आदेश करी, मैं अब आपका 40 सार कान्व है, पॉलिटिकल सेंटर में भी हैं, स्टेट में भी हैं, मैं तो कोई पॉलिटिकल घराने से तुहूं न मैं एक समाजी कार करता की रूप में मानवर कासी राम साफ की विचाधारा से जूरी थी और मैंने इसी वज़े से वहां काम किया था, मुझे समझ में आ रहा हैं, ये सब संभव वहां नहीं है, इसलिए आदेने इन कमला जी जिमाति में पॉलिटिकल आप साथ कुब करता है राजस्तर ये बैठक रखी गई है, पिछले वर्ष नवंबर के माह में कमला जी मुझे निवास पर ये बैठक रखी थी, क्योंकि चार महीने हो चोगे थे और बच्चों की विगेशन आ गई है, बाल कॉंग्रस का जो एज ग्रूप है मेंली स्कूल और कोचिंग का एज ग बच्चों की विकेशन्स आ चुकी है, तो आगे कैसे काम करना है, अपने जैसे और युवाओ को कैसे जोड़ना है, ग्रामिन शेतर में जिन युवाओ को कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पा रही है, उन अपॉर्चुनिटी उन्हें प्रोवाइड करना, एक स्टेज उ जुडवाना अपने घर परिवार में जो लोग बालिक इस साल बन रहे हैं उन लोग का नाम वोटिंग लिस्ट में जुडवाना इन सभी को लेकर आज ये बैठक रखी गई थी जिसमें कमल नाजी उपस्तित थे कमल नाजी ने कई नए नए काम भी दिये बच्चों को करीब 30,009 वोटर्स 2023 के चुनाओं में पहली बार मद्दान करेगी जिसमें से 16,001 युवा का नाम इसी साल जुड़ा जाएगा ये करीब पूरे वोट बैंक के 5.6% वोटर्स रहते हैं अब सरकार बनाना सरकार नहीं बनाना इन युवाओं के हाथ में रहता है लेकिन अग कौन सी पार्टी इन के भenario में सोचती है शिर्ष लडाती नहीं है कौन सी पार्टी इन के भकार में सोचती है इन युवाओं को इस चीजिक जागरूत करना उन्हें सैची कहानियां बताना सच्छाई से अफगत कराना बाल कॉंगरेस का मुख्योद देश रहेगा बे सहारा यहां हमें रक्षा देनी है कि यह गुम्राना हो जाया, बच्ये गल्ड रास्ते बना चलिहा, यह कोई राज़्मीतिक दल ендर है, यह साई जानकारी लेश को सही जानकारी, देश की हिद्यास की सान्सक्रिते की देश के बारे में उन्हें मुझे नहीं पता है जो आज आया है और ये भी बहुत सारी बाते मीडिया में नहीं आ रही ये तो मीडिया को भी मिट्टी में मिलाना चाहते हैं मिलाया हुआ है चलिए आज देखे बड़े दुख की बात है आज खुले रूप से जो ये मुडर हो रहे हैं ये क्या इशारा करते हैं कि हमारी कानून गर्स का क्या है क्या राजनीती हो रही है अब उतरत देश में और अपने देश में साब मुडर हो रहा है एक दिन किसी का ह पूरे समाज को सोचने की बात है कि कहां अपना उत्तर पादेश और कऊं अपना देश घसीटा जा रहा है ये घटना अगर उत्तर पादेश में हुई है जो सबसे मां पादेश है बड़े जुल्भाग्यपुर्ण है और इसमें मैं सोचता हूँ सुप्रीम कोर्ट जज इसका खुद लोटिस ले और इसकी जांच ओडरी करें देखिए दूद्पूर राजयपाल सत्यपाल मलेक का आपने इंटर्व्यू पढ़ा है पूरा इंटर्व्यू एक गंटे नौ मिनिट का आप लोग दिखेएं उन्होंने इत्ते साल भारतिय जंटापाटि में रहे कर राजयपाल रहेकर इत्ते साल और बड़े ऐसे राजयों में वो राजयपाल रहे जो बड़े नाजुप उन्होंने जो कहा है ये एक बहुत बड बाद खुलासा है यह परदाफास करती है और यही सच्चा ही है जो ना कोई चैनल दिखाएगा ना कोई मीडिया में लिखेगा पर यह कब तक दबेगा यह सब बातें कब तक दबेंगे हैं सच तो यह है अच्छा दूसरी चीज शिवराज सिंगी विबिन घोष्णाएं कर रहे हैं जहां जा रहे हैं घोष्णाएं कर रहे हैं मेरा साफ प्रश्ण है कि 18 साल में आपने जो नहीं किया आखरी पांच महिनों में आप जंता को मूर्ख बनाना चाहते हैं इन घोष्णाओं से लाडली भेन आपको लाडली भेन पिछले 18 साल में तो याद नहीं आई चली 18 साल नहीं याद आई दस साल पहले नहीं याद आई पांच साल पहले नहीं याद आई तीन साल पहले नहीं याद आई चुनाब के समय आपको याद आती है लाडली भेन जो भी घोष्णा है हमारे करमच कर्मचारियों के पिअ आज ये सब जो 18 साल में नहीं तो इस कम जय कुझ भास होती है कि जूकर कि मैंने बहुतager करें यह हैं I'll तो खुद ही अपने आप श्रीकार कर रहे हैं कि यह सब जो मुझे पहले करना चाहिए था अब मैं आखरी पांच महीनों में मध्य पिदेश की जद्दा और मध्दाता को मूर्ख बनाने के लिए मैं कर रहा हूं हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें